स्वागत है आप सभी का अपने इस online YouTube channel advance institute में। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण वीडियो देख चुके हैं जिसका डिस्क्रिप्शन मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है यूट्यूब पर। मैंने संविधान सभा के बारे में पूरा वीडियो आप लोग को बना दिया है। ये हर एक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे वो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग हो, मध्य प्रदेश पुलिस हो, एसआई हो या अन्य कोई भी परीक्षा इंडिया लेवल की हो, उसके लिए भी ये महत्वपूर्ण है। इसमें अपन लोग केवल वस्तुनिष्ठ देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, संविधान सभा का वस्तुनिष्ठ, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि भारत, स्वतंत्र भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? तो संविधान सभा द्वारा इसे कब पारित किया गया था? तो वो किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। अच्छा, आप लोग भी इसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो जिसको देना है, तो जैसे वीडियो को मैंने क्वेश्चन जितना बोला उसको आप पहले होल्ड कर लीजिए, वीडियो को रोक लीजिए, पुश कर लीजिए, उसके बाद अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब लागू एवं प्रभावी हुआ था? तो भारत का संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। संविधान सभा के स्थायी सदस्य कौन थे? स्थायी सदस्य जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था 11 दिसंबर को। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब आयोजित की गई थी? तो संविधान सभा की जो पहली बैठक थी वो कब आयोजित की गई थी? ये आप की गई थी 9 दिसंबर 1946 को, ठीक है। ध्यान ये रखना है, 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई थी। दूसरी बैठक जो हुई थी हमारी 11 दिसंबर 1946 को हुई थी, ठीक है। और 1946 में जो चुना गया था अध्यक्ष वो जवाहर राजेंद्र प्रसाद जी को चुना गया था। 1946 में सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था, ठीक है। और इसी से क्वेश्चन एक बना था कि इसमें जो उपाध्यक्ष थे वो कौन थे, ठीक है। तो वो कौन थे? आपके बी कृष्णमाचारी जी थे, आ, वो थे। तो उपाध्यक्ष इसे चुना गया था, तो उनको चुना गया था एच के एच के मुखर्जी को चुना गया था, ठीक है। और बी टी कृष्णमाचारी को चुना गया था। किसको चुना गया था? बी टी कृष्णमाचारी को, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, दोनों ही को उपाध्यक्ष चुना गया था, ठीक है। एच के मतलब हिरेंद्र कुमार मुखर्जी और बी टी कृष्णमाचारी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति में कुल सात सदस्य थे और उस सदस्य के जो समिति के अध्यक्ष थे वो कौन थे? वो आपके थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, ठीक है। प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है, सात लोग थे, ठीक है। और इनके बारे में मैंने फुल वीडियो आप लोग को पढ़ाया हुआ है, आप लोग यूट्यूब में जा कर के पूरा वीडियो मैंने पढ़ाया है, उसके बाहर कुछ भी क्वेश्चन नहीं जाएंगे क्योंकि मैंने बहुत डीपली लेवल में इस चीज़ को कवर किया है। और लगभग मैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के सभी जितनी भी चीज़ें हैं सबको मैं इसमें कवर करूँगा, ठीक है, पूरे सिलेबस को कवर करूँगा।
निम्न में से कौन प्रारूप समिति के सदस्य थे? तो इसमें से कौन प्रारूप समिति के सदस्य थे? तो कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी भी थे, सैयद मोहम्मद सादुल्ला भी थे और एन गोपाल स्वामी अयंगर भी थे। तो यहाँ पे आपका होना चाहिए उपरोक्त सभी सभी थे। भारतीय संविधान को बनाने के लिए कुल कितने अधिवेशन हुए थे? तो भारतीय संविधान को बनाने के लिए कुल बारह अधिवेशन हुए थे। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अभी तक बहुत कम पूछा गया है, लेकिन इसके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। कुल बारह अधिवेशन हुए थे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एल मित्र की जगह, बी एल मित्र की जगह प्रारूप समिति में बी एल मित्र जो थे उनको आ, उनका स्वर्गवास हो गया था, ठीक है, तो उनके जगह पर किसको आ, आ, जगह मिली थी? तो ये याद रखना है आपको, वो थे कौन? एन माधव राव। एन माधव राव थे जो बी एल मित्र की जगह पर आए थे। ध्यान रखिएगा, बी एल मित्र की जगह पे कौन आए थे? एन माधव राव। संविधान सभा के सदस्य जो हैं, संविधान सभा के सदस्य कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो इनमें से सभी लोग संविधान सभा के सदस्य थे, ठीक है। जो प्रारूप समिति थी उसमें कुल सात सदस्य थे और ये बाकी सभी लोग क्या थे? संविधान सभा के सदस्य रहे हैं, ठीक है। चलिए तो और कुछ दस क्वेश्चन और करके देखते हैं। चलिए तो पहली बात मैं बता दूं, अगर किसी को ये वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं, ठीक है, तो वो इस नंबर पे निन्यानवे तिरानवे अड़सठ ग्यारह छियानवे पे व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपना नाम लिख करके मुझे सेंड कर दें। अपना नाम लिख दीजिए और कहाँ से हैं आप वो लिख दीजिए, प्लेस का नाम लिख दीजिए, तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। तो कोई वीडियो अगर आपको नहीं भी मिल रही है तो मैं आपको आसानी से उपलब्ध करा दूंगा, ठीक है। ये मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के लिए और अन्य परीक्षाएं जो इसकी समकक्ष हैं, ठीक है, यूपीएससी की, यूपीएससी वगैरह के लिए भी ये वीडियो क्या है, बहुत महत्वपूर्ण है। उस तरह के वहाँ पे भी प्रश्न पूछे जाते हैं क्योंकि उसमें भी यही सब टॉपिक हैं, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन है, संविधान सभा को संविधान, संविधान सभा को संविधान तैयार करने में कुल कितना समय लगा है? तो भैया लगा है उनको कितना, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा है, ठीक है। यहाँ पे गलती से क्लिक हो गया है, सही क्वेश्चन सही आंसर क्या है हमारा, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न ये पूछा भी जा चुका है परीक्षा में। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब और किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था वो 9 दिसंबर को हुआ था, 1946 को हुआ था, ये तो बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पे जो भीमराव अंबेडकर नहीं थे वो कौन थे? पहले जो अस्थायी सदस्य जिसको चुना गया था वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। और जो दूसरा अधिवेशन हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, उसमें थे राजेंद्र प्रसाद जी, ठीक है।
संविधान सभा का निर्माण करने वाली संविधान सभा गठन कैबिनेट मिशन के आधार पर कब हुआ था? संविधान, भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा गठन कैबिनेट मिशन के आधार पर कब हुआ था? ये आपको प्रश्न है, ठीक है। तो वो हुआ था जुलाई 1946 में। फिर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा के संबंध में निम्नांकित में से कौन से कथन सही हैं? क्या है सही इसमें? चार आपको दिए हैं, आ वा सादा, इसमें आपको बताना है। पहला है, यह वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था, बिल्कुल सही है, वयस्क मताधिकार पर आधारित नहीं था, ठीक है, इसमें आ, मत नहीं लिए गए थे। यह प्रत्यक्ष निर्वाचन का परिणाम था, नहीं, प्रत्यक्ष निर्वाचन तो हुआ ही नहीं था। यह बहुदलीय संरचना नहीं थी, नहीं बहुदलीय थी क्योंकि इसमें हर दल के लोग थे, ये सही है। यह कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी, हाँ, कई समितियों के माध्यम से कार्यरत थी, ये सही है। दा नंबर और आ नंबर सही है, वयस्क मताधिकार पर आधारित था, मतलब हमारा ऑप्शन होगा आ और दा वाला। फिर क्वेश्चन है, जनहित याचिका की अवधारणा, जनहित याचिका की अवधारणा की शुरुआत किस देश ने की, किस देश में हुई? कनाडा में हुई, संयुक्त राज्य अमेरिका में हुई, यूनाइटेड किंगडम में हुई, ऑस्ट्रेलिया में हुई। तो सही जो जनहित याचिका है, जो न्यायालय संबंधी बात है, वो भैया संयुक्त राज्य अमेरिका से आया है। निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा के उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? तो किसने संविधान सभा का उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जवाहरलाल नेहरू थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे या राजेंद्र प्रसाद थे। तो उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया था, प्रस्तुत किया था। ये ध्यान रखिए, संविधान सभा में जो उद्देश्य प्रस्ताव है वो जवाहरलाल नेहरू जी ने क्या किया था, प्रस्तुत किया था। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो भैया 9 दिसंबर को तो हुई थी, बिल्कुल सही है, और 1946 को हुई थी, उन्नीस सौ सैंतालीस को नहीं हुई थी, 1946 को हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के स्रोतों के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अर्धसंघात्मक सरकार, कानून निर्माण की प्रक्रिया, ग्रेट ब्रिटेन, राजनीतिक तत्व आयरलैंड। इसमें देखिए आपको बताना है कहाँ से क्या लिया गया है। तो कानून निर्माण की प्रक्रिया ग्रेट ब्रिटेन से ली गई है, ये बिल्कुल सही है, हमको सुमेलित नहीं ऐसा बताना है। राजनीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, न्यायिक पुनरावलोकन संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। तो अर्धसंघात्मक जो सरकार है स्विट्जरलैंड से, यही आपका गलत ऑप्शन है, मतलब आंसर हमारा यही होगा, ये सुमेलित नहीं है। संविधान की उद्देशिका में उल्लेखित हम भारत के लोग भारत संविधान की निम्नांकित विशेषता से घनिष्ठ रूप से जुड़ा है, ये बताइए यहाँ पे क्या होगा? स्वतंत्र न्यायपालिका, पंथ निरपेक्षता, संप्रभु या द्विसंघ संस्थात्मक, यहाँ पे क्या होगा?
तो यहाँ पे होना चाहिए संविधान के उद्देश्य का हम हम मतलब हम मतलब हम भारत के लोग, है ना, हम भारत के लोग मतलब संप्रभु, हम भारत के लोग संप्रभु राज्य, ये यहाँ पे सही शब्द है। संविधान की निम्नांकित विशेषता में घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है संप्रभु राज्य। जब आप उसकी प्रस्तावना को भी पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको ये मिलेगा संप्रभु। भारत के संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत है। भारत के संविधान की मूल संरचना जो थी उसके सिद्धांत का स्रोत क्या है? भारत का संविधान है, न्यायिक व्यवस्था है, न्यायविदों के मत है, संसदीय कानून है। तो न्यायिक व्यवस्था भैया सभी को इक्वल न्याय दिया जाएगा, ये इसकी क्या है, मूल सिद्धांत है। तो भारत के संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का स्रोत क्या है? न्यायिक व्यवस्था है। ठीक है, एक बार मैं आपको और बता दूं, इस YouTube channel में आपको मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग और इससे जुड़े हुए जो टॉपिक हैं वो सब आपको मिलेंगे, वो हर एक परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होंगे, पहली बात। दूसरी बात, जिनको ये वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो वो आप एक ग्रुप है, ठीक है, उससे अगर आप जुड़ जाते हैं तो आपको लगभग सभी वीडियो मैं उपलब्ध करा दूंगा हर एक सब्जेक्ट के, ठीक है। और ये जो वीडियो मैं बनाता हूँ अगर आपको नहीं मिल पा रहे हैं तो मैं वहाँ पे आपको सेंड भी कर दूंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।